ठीक है, ध्यान दीजिएगा। कहाँ तक हो गया था? बोलोगे? इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज हो गया था, एटॉमिक साइज हम लोग पढ़ रहे थे, तो एटॉमिक साइज में भी कुछ हुआ था, है कि नहीं? हाँ, तो एक बार पिछले चैप्टर का थोड़ा सा हम लोग क्विक रिवाइज कर लेते हैं। ध्यान दीजिएगा, क्या रिवीजन करना था इसको जरा सा समझना। हेडिंग है हमारा एटॉमिक साइज, ध्यान दोगे तो एटॉमिक साइज में आपको बताए थे कि कोई भी एटम है उसके न्यूक्लियस के सेंटर से लेके लास्ट ऑर्बिट तक का जो डिस्टेंस होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? उसी को हम लोग बोलते हैं एटॉमिक रेडियस बोलते हैं। समझ पा रहे हो? एटॉमिक रेडियस जितना ज्यादा, एटम का साइज उतना ही बड़ा, रेडियस जितना छोटा, साइज उतना ही छोटा। कोई दिक्कत? दूसरा बात आपको यह बताए थे कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज अगर ज्यादा होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा होगा यानी न्यूक्लियस का शक्ति जितना ज्यादा बढ़ेगा वो अपने आउटर इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा? खींच के रखेगा। खींच के रखने में साइज क्या हो जाएगा? रेडियस छोटा हो जाएगा, तो साइज भी छोटा हो जाएगा। तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ा तो एटॉमिक साइज के ऊपर क्या असर पड़ेगा? एटॉमिक साइज भी छोटा हो जाएगा। और इसी का अगर उल्टा कर दे कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज अगर घट जाए यानी न्यूक्लियस उतना स्ट्रांग नहीं रहे, कमजोर न्यूक्लियस होगा तो अपने आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को खींच नहीं पाएगा, तो पता चला शील्डिंग के प्रभाव में वो और दूर चला जाएगा, तो पता चला आपका एटॉमिक रेडियस क्या हो गया? बढ़ गया, तो एटॉमिक साइज भी क्या हो जाएगा? एटॉमिक साइज भी आपका बढ़ जाएगा। तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज अगर कम हुआ तो एटॉमिक साइज पे क्या प्रभाव पड़ेगा? एटॉमिक साइज जो है आपका वो इंक्रीज हो जाएगा। समझ पा रहे हो बात को? कोई प्रॉब्लम यहां पे? अब हम लोग पीरियोडिक टेबल के ऊपर बातचीत करेंगे। कहां पे बात करेंगे बोलो? पीरियोडिक टेबल के ऊपर हम लोग बातचीत करेंगे। ध्यान दीजिएगा, कहां गया?
हाँ ये रहा, ध्यान दीजिएगा। तो अब हम लोग पीरियोडिक टेबल के बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे, ध्यान दीजिएगा। तो क्या चर्चा करना था हम लोगों को यहाँ पे समझिए। होता ये है कि अगर आप लेफ्ट से राइट के तरफ अगर आप जा रहे हो, कहां से कहां जा रहे हो? लेफ्ट से राइट के तरफ, तो एफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है। एफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या हो रहा है? इंक्रीज, यानी बढ़ता है। तो आपको बताए थे एफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज अगर बढ़ा तो एटॉमिक साइज पे क्या असर पड़ेगा? एटॉमिक साइज जो है वो छोटा होगा, सिकुड़ेगा। समझ पा रहे हो? अरे उधर क्या चाय पे कुछ चर्चा चल रहा है पीछे में, क्या चर्चा चल रहा है? चर्चा मत करो, यहाँ ध्यान दो, है कि नहीं? लड़का लोगों को हम खास तवज्जो देते हैं, लड़की लोगों को तो हम पूछबो नहीं करते हैं। लड़का लोगों को खास तवज्जो देते हैं, क्यों? इसका वैज्ञानिक कारण है। आप पढ़िएगा तो पढ़ लिख करके गांव के गवर्नी से भी शादी कर ले, कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। लेकिन लड़की लोग अगर पढ़ लिख जाती है तो वो गांव के गंवार से ब्याह शादी, तो वो पता चला कि खाला के लड़का से ब्याह लगा था, वो कट जाएगा, है कि नहीं? तो इसका थोड़ा सा खास ध्यान दीजिए, है कि नहीं? पता चला पढ़ लिख गई, आ-, आप वहीं के वहीं रह गए, नतीजा क्या होगा? कट जाएगा। फिर जिम में दिखाई दीजिएगा आप, ठुकरा के मेरा प्यार इंतकाम देगा। जा भी रहे हो गलत जगह, जाना चाहिए लाइब्रेरी, तो जा कहाँ रहे हैं? जिम में जा रहे हैं। लानत है, है कि नहीं? तो इसीलिए कहते हैं कि थोड़ा सा ध्यान दे दो, है कि नहीं? तुम लोग में क्या होता है ना कि तुम लोगों को सुलेमानी कीड़ा कुछ ज्यादा ही काटे रहता है, है कि नहीं? किरौना काटे रहता है एकदम, बार बार पॉपकॉर्न की तरह उछलते हो एकदम, है कि नहीं? अब पढ़ाई लिखाई साढ़े बाईस, और लड़कियां सब पढ़ ले रही है आजकल में, है कि नहीं? घरों पे रह रही है सब तो कुछ ना कुछ पढ़ ले रही है, और तुम लोग का काम खराब हो जा रहा है, है कि नहीं? तो ऐसा ना हो, है कि नहीं, कि बेइज्जती से दो चार होना पड़ जाए, है कि नहीं? इतना चिंता करने वाला मास्टर मिलेगा नहीं मिलेगा। लड़का प्रजाति अब तो खत्म हो जाएगा कुछ दिन, लड़का प्रजाति, है कि नहीं? फिर पता चला लड़की लोग जो है क्लोन से बना रही है, तो पता चला, अ, क्या कहता है, लिक्विड में ऐसे खड़े हो, अरे कि ये प्रजाति है, मर्द प्रजाति था, बहुत गंदा था, अपने गलत कामों की वजह से मर गया सब। अब हम लोग जेनेटिक मटेरियल से इन सबों को क्या कर रहे हैं, जीवित कर रहे हैं, लेकिन रहेगा सब गुलाम। हाँ?
बताओ, मेंडल यह प्लानिंग भी चालू है, है कि नहीं? ध्यान दोगे तो एटॉमिक साइज क्या होगा? एटॉमिक साइज जो है वो क्या होगा? डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि न्यूक्लियस बरियार हो रहा है लेफ्ट से राइट जाने में। तो लिथियम को अगर देखोगे तो लिथियम इतना बड़ा साइज का होगा, तो बेरिलियम उससे थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, बोरोन और थोड़ा सा छोटा होगा, कार्बन और छोटा होगा, नाइट्रोजन और छोटा होगा, तो ऑक्सीजनवा और छोटा होगा, फ्लोरीनवा क्या हो जाएगा? फ्लोरीनवा ये क्या हुआ यार, छोटा साइज लगातार क्या हो रहा है? छोटा हो रहा है। छोटा साइज शर्म का बात है, लेफ्ट से राइट जा रहे साइज छोटा हो रहा है, है कि नहीं? ध्यान दीजिएगा, आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा, इसमें हंसने वाली कौन सी बात। अब हेती चुकी रहिएगा तो शर्म का बात नहीं है, हैं? बौना आ गया, लोग क्या कहेगा, हैं? नाम बड़े दर्शन है चुकी है कि नहीं? ध्यान दीजिए। और पता, और पता नहीं कहाँ सोचता है सब, हर बात को कहाँ से कहाँ लेके चला जाता है सब, है कि नहीं? एंटी मार्कोनिकोव, अब मार्कोनिकोव रिएक्शन पढ़ा रहे हैं, कहे कि रूस का साइंटिस्ट था, फिर दांत बाहर आ जाता है तुम लोग का। और कहियो व्लादिमीर पुतिन अगर हमला कर देंगे ना हिंदुस्तान में तो फिर कोई बचाएगा नहीं। ध्यान दोगे, यहां पे समझना, यहां पे देखो ये टॉप है और ये क्या है, बॉटम है। तो टॉप से बॉटम में देखो क्या हो रहा है एटॉमिक साइज, यहां पे समझिएगा क्या होता है। होता यह है कि साइज लगातार क्या होगा, बढ़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि अगर आप टॉप से बॉटम नीचे की तरफ गए तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज यानी जेड इफेक्टिव जो है वो क्या होता है, जेड इफेक्टिव तुम्हारा डिक्रीज हो जाता है। क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। डिक्रीज होने के वजह से आपका शील्डिंग बड़ा तगड़ा रहता है, अंदर में भी इलेक्ट्रॉन है, बाहर वाले को भगा के रखता है एकदम, चला जा चौधरी के दूर चला जा। यहां पे ध्यान दीजिएगा, तो क्या है, लिथियम के बाद से कौन आ जाता है, सोडियम। लिथियम के बाद सोडियम, बड़ा साइज, और सोडियम के बाद बोलो पोटासियम और बड़ा साइज। अब पोटासियम के बाद कौन सा हो जाएगा, बोलो रूबिडियम।
वो और बड़ा साइज का होगा, भाई बड़का साइज रूबिडियम। अब फ्रांसियम क्या होगा, और भी जाइजेंटिक हो जाएगा। समझ पा रहे हो? यानी ऊपर से नीचे जाएंगे तो क्या होगा, साइजेस बड़े होते चले जाएंगे। कोई दिक्कत यहां पे? ध्यान दोगे यहां पे समझोगे, कोई दिक्कत यहां पे इसको समझने में? इसका अगर हम लोग पीरियोडिक टेबल अगर देखेंगे, periodic table according to atomic size, atomic size periodic table trend, ध्यान दोगे, ध्यान दे पा रहे हो कालिया? ध्यान दीजिएगा। हाँ। यहां पे जरा सा समझना, ये आपका एटॉमिक साइज का ट्रेंड है और ये एटॉमिक साइज के ट्रेंड का क्या है, ये आपका पीरियोडिक टेबल है। देख पा रहे हो? बोलो, खाली ये देखना, इसको उतारना नहीं है। आप देखोगे कि लेफ्ट से राइट जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, साइज छोटा होता चला जा रहा है, सब में वही ट्रेंड है। और टॉप से बॉटम जब जा रहे हैं तो साइज क्या हो रहा है, बड़ा होता ही चला जा रहा है। समझ पा रहे हो बात को? ये पीरियोडिक टेबल का ट्रेंड है। कोई दिक्कत? हम लोग जिस टाइम में पढ़ते थे कोटा में, वो सर बड़ा, अ, खतरनाक टाइप से जो है बड़ा रिसर्च करते थे, ठीक है ना, सारा चीज रखे हुए, हर एक तरीके का पीरियोडिक टेबल। इस बार हम लोग के लिए थोड़ा सा आसान हो गया क्योंकि गूगल में सारा चीज क्या है अवेलेबल रहता है, लेकिन कलेक्ट करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? लॉजिक के हिसाब से सबको कलेक्ट करना पड़ता है। कोई दिक्कत यहाँ पे? बोलो। तो अब दांत दिखा रहे हो, पियर दांत, छी, ब्रूस मारो, ब्रूस सेंसोडाइन लगाओ, अब ब्रूस मारो, घसर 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 घसर, है कि नहीं? वो तो रजनीकांत वाला नहीं था फिल्म, वहां रजनीकांत वाला फिल्म नहीं था, क्या नाम था उसका, शिवाजी the boss. उतरता हेलीकॉप्टर से तो कहता कि नमस्ते सर, I like it, क्या आपके पीले पीले दांत, है कि नहीं? मत हंसो यार, इधर ध्यान दो। क्या कहां पे उस जमाने में उसका डिस्कवरी हुआ नहीं था, ये काफी पुराना है। हम लोग के सर उस टाइम में ये शो करवाते थे, बात समझे, हम लोग के सर उस टाइम में खोजा नहीं गया था बहुत सारा जगह, 2008 के आसपास, 2007 का हम बता रहे हैं। अभी के डेट में तो बहुत सारा एलिमेंट क्या कर दिया गया, खोजा गया। वो उस दिन दिखाया था ना पीरियोडिक टेबल का जो नोमेनक्लेचर जो करवाए थे, U U N U U P जो बताए थे आपका, तो उस जमाने में हम लोग जब पढ़ रहे थे ना तो बहुत सारा स्पेसेस खाली था, उसमें वो एलिमेंट्स खोजे नहीं गए थे। तो एटॉमिक नंबर जो उसका नाम जो है ना आईयूपीएसी के हिसाब से था। अब वो खोजे गए हैं तो उन सबको क्या कर दिया गया है, उसमें कुछ खोजा गया है और कुछ को लैब में बनाया गया है। जैसे गोपालगंज में मिला था कैलिफोर्नियम, एफ ब्लॉक का एलिमेंट था, वो खोजा गया था, सॉरी बनाया गया था लैब के अंदर में, है कि नहीं। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। अब कुछ आपको सवाल दिया जाएगा, आपको सवाल बनाना है, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा सभी लोग, ध्यान दोगे। कहीं डीजे उजे बज रहा है क्या? है? मैं पहचान जाते हो कि ऑर्केस्ट्रा और डीजे में अंतर पता है। हम कहा डीजे उजे बना कर नहीं सर, ऑर्केस्ट्रा है, it is actually orchestra, difference पता है, है? गांव में आता होगा ना एकदम, है? अभी तक चल रहा है। हम कैसी ये कौन है? Mole concept, molarity, molality, atomic size, ये सब नहीं पता है। माही मनीषा कौन है सर जानते हैं? अरे शर्म कर ले, शर्म कर ले, गजब है सब यार। अरेंज देम अकॉर्डिंग, अच्छा वही है सर, लाल कलर का टीका है, अच्छा नाचती है सब, ठीक है। अरेंज देम अकॉर्डिंग टू, बोलो, यहां ध्यान दो, हाँ क्या हुआ, आ यहां ध्यान दो ना, छोड़ो। Arrange them according to increasing atomic size, ध्यान देना, एटॉमिक साइज के बढ़ते क्रम में क्या करना है, बोलो, सजाना है। समझ पा रहे हो बात को? तो कुछ एलिमेंट्स का नाम देते हैं आपको, उन लोग को सजाना है, आप अरेंज करिएगा, ठीक है।
ठीक है, इन एलिमेंट्स को क्या करना है आपको? अरेंज करना है। समझ पा रहे हो? तो सबसे पहले आपको तो पीरियोडिक टेबल का पता होना चाहिए। पीरियोडिक टेबल क्या होना चाहिए आपको? सबसे पहले तो पता होना चाहिए पीरियोडिक टेबल कि पीरियोडिक टेबल में कौन-कौन सा एलिमेंट कहां-कहां पे मौजूद है। ध्यान दीजिएगा, तो यहां पे समझोगे, ध्यान दोगे, ये आपका पीरियोडिक टेबल, ध्यान दीजिएगा, ये आपका पीरियोडिक टेबल है। इसको इंसर्ट कर दिए यहां पे, ध्यान दीजिएगा, ये आपको याद करने का हम तरीका भी बताए थे कि किस तरीके से आपको याद करना है, है कि नहीं। हालांकि हम उसको चढ़ाए नहीं थे क्योंकि हमको बड़ा चीप टाइप का लगता है, कॉन्सेप्ट कम बता रहे हैं, खेला कहानी ज्यादा अच्छा नहीं लगता। खेला कहानी वही अच्छा लगता है जहां पे कोई बहुत भारी कॉन्सेप्ट को क्या करना हो, आपको सिखाना हो, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, तो यहां पे देखो कहां कहां पे वो एलिमेंट्स हैं। देखो यहां पे फ्लोरीन है, कार्बन कहां पे है, यहां कार्बन है, सीजियम कहां पे है, सीजियम यहां पे है, पोटासियम, पोटासियम यहां पे, बोरोन, बोरोन यहां पे, और लिथियम कहां है, लिथियम यहां पे है। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? तो अब जरा सा इसमें साइज का ट्रेंड जरा देखो, इधर गए तो छोटा होता चला जाएगा और इधर से नीचे गए साइज क्या होगा, साइज बड़ा होता चला जाएगा। कोई दिक्कत? तो देखो सबसे छोटका को पकड़ो, किसको पकड़ना है, सबसे छोटंका, ध्यान दीजिएगा। तो सबसे छोटा कौन होगा, सबसे छोटका जो है वो फ्लोरीन है। फ्लोरीन से बड़ा कार्बन, कार्बन से बड़ा बोरोन। अब पढ़ लो, मत करो, अलग अलग बैठाएंगे फिर तलाक दिलवा देंगे, सारा दोस्ती धरा का धरा रह जाएगा, है कि नहीं? है, दिलवाएंगे। बैठा रह रहा सब, अरे इतना मेहनत करके आ रहे हो यहाँ पे, कुछ ज्ञान लेके जाओ, है कि नहीं? मेरा भी मेहनत सवारत हो, अपना भी मेहनत को क्या करो, सवारत करो, है कि नहीं? खाली एक ही साइड से मेहनत हो रहा है। स्टूडेंट टीचर का क्या मतलब है? कहीं पहाड़ है, आप पहाड़ पे है, हाँ इसको लेके जाना है। तो ये मास्टर साहब हैं, आई कौन है, ये तुम लोग हो, स्टूडेंट हो, तो ये चीज करना है। यहाँ हो जा रहा मामला उल्टा, ये पहाड़ है, आइए तुम्हारा कैरियर है ढुलाना है, तो हम इस साइड से हैं, आई चोट्टा जो है ऊपर आके आ उल्टा जो है ढकेल रहा है, तो ये सब मत काम करो, है कि नहीं। साथे मिल करके टीम वर्क करिए मास्टर के साथ मिल करके, तभी अच्छा जगह पे आप कुछ कर पाइएगा। भाई सोचने समझने का ये डेवलपमेंट हो रहा है ना, एटॉमिक साइज क्यों बढ़ रहा है, क्यों घट रहा है, ये सब क्या है, लॉजिक दे रहे हैं। क्यों लॉजिक दे रहे हैं? ताकि आपका दिमाग का क्या हो, विकास हो सके, नस खुले दिमाग का, तबे तो इसी के बेस पे मेडिकल करोगे या इंजीनियरिंग करोगे। ये सब कॉन्सेप्ट क्लियर होगा नहीं तो पापा जो है पैसा दे देंगे, आप भोपाल में कोनो चिरकुट छाप प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज में जाके चार साल गांजा मारोगे, उसके बाद से डिग्री लेके बेरोजगार घूमोगे। बीटेक कर लिए हैं, स्टाइलिश कैफे में बैठे हुए हैं, सिगरेट फूक रहे हैं। बड़ा कड़वा सच्चाई बता दिए ना, आगे बढ़ाते हैं। <laughs> चलो मत करो ऐसा, पढ़ लो, ध्यान दोगे। बोरोन, बोरोन से बड़ा लिथियम, अब ध्यान देना, अब लिथियम से और साइज नीचे क्या होगा, बड़ा होता चला जाएगा। लिथियम से बड़ा पोटासियम, और पोटासियम से बड़ा कौन हो गया आपका, सीजियम हो गया। समझ पा रहे हो? सबसे बड़ा साइज सीजियम, सबसे छोटा साइज कौन सा है, फ्लोरीन का है। कोई दिक्कत यहां पे समझने में? ध्यान दीजिएगा, यहां पे समझोगे, ध्यान दोगे। अब आपको फिर अरेंज करना है magnesium, calcium, silicon, chlorine, barium, ठीक है, इन सब एलिमेंट्स को आपको क्या करना है, आपको खुद अरेंज करना है। क्या करना है आपको? अरेंज करना है। तो जरा अरेंज करके बताओ कि किसका किसका अरेंज हो गया है। ये क्या हुआ है, खुलने, चलो ये पीरियोडिक टेबल भी सामने रख दिए आसानी के लिए तुम्हारे, याद कर लेना इसको, बताए थे ना याद करने का तरीका। चलो सॉल्व करो।
Most jungliest class eleventh and twelfth, खुद लगाए और नोच दिए। हाँ पता नहीं, अरे पहले तो तुम लोग नोचा नोची किया, अब पानी लेने गए हम बाहर में, ऑर्डर देने वाले थे कि पनिया लिया के रख दो, खत्म हो गया। जा आ रहे तो देखे सब नोचा गया। दो तीन गो मीडिया वाला सब आने वाला था, तो एक ही गो आया बेचारा दोस्त था, हम कहे ठीक है बना लो, बाकी लोग को हम मना कर दिए। हम कहे क्या दिखाएं हैं, अरे तो और भी आ रहा था इसीलिए मना करवा दिए। हाँ बैरियम सबसे बड़का, कैल्शियम, ये क्या है, M G S I silicon, आए हाँ क्लोरीन, ठीक है। और किसी का बना लिए हो, वाह वेरी गुड, तुम लग रहा डीएम बनोगे, इंजीनियरिंग के बाद डीएम बन जाएगा। हाँ और किसी का मैक्सिमम वही है सब ना आज के डेट में, इंजीनियर दरोगा भी है, मास्टर भी है, इंजीनियर भी है, डॉक्टर भी है, चाय वाला दो चार गो है सब, है कि नहीं? चलो गुड, शाबाश। और किसी का? आपका हो गया बाबू, वेरी गुड, शाबाश। चलो देखो बैरियम यहां पे है, दिख रहा है, बैरियम यहां पे है, कैल्शियम यहां पे है, मैग्नीशियम उसके ऊपर, ये रहा सिलिकॉन और ये रहा क्लोरीन। तो सबसे छोटका कौन है? क्लोरीन, उससे बड़का सिलिकॉन। ध्यान दीजिएगा, क्लोरीन सबसे छोटा, क्लोरीन उससे बड़का सिलिकॉन, उससे बड़का मैग्नीशियम, कैल्शियम और सबसे बड़ा बैरियम हो जाएगा। कोई दिक्कत? ऐसा सवाल अगर आएगा तो तुम लोग सॉल्व कर लोगे ना? बोलो। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। अब हम लोग पढ़ेंगे cationic and anaionic size. Cationic and anaionic size. ध्यान दीजिएगा, cationic एंड anaionic size. तो सबसे पहले तो ये जानना पड़ेगा कि भाई कौन कटायन है और कौन अनायन है, who is cation and who is anion. ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। मान लीजिए आपके पास बोरोन है बाबू, क्या है? बोरोन है। तो बोरोन के एटम को अगर आप देखिएगा तो बोरोन के एटम में पाँच प्रोटॉन होता है। क्या होता है? पाँच प्रोटॉन होता है। न्यूट्रॉन भी होता होगा, न्यूट्रॉन से हमको अभी फिलहाल कोई लेना देना नहीं है। और पाँच न्यू, न्यू प्रोटॉन को बैलेंस करने के लिए इलेक्ट्रॉन कितना होता है? पाँच इलेक्ट्रॉन होता है, यानी पाँच पॉजिटिव चार्ज तो पाँच नेगेटिव चार्ज। प्रोटॉन आप निकाल नहीं सकते हो, प्रोटॉन निकालना किसी के बस की बात नहीं है। न्यूक्लियस तक आपका हाथ नहीं पहुंचेगा, कुछ नहीं निकाल पाइएगा न्यूक्लियस से। क्या करोगे? इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हो। तो मान लो तुमने इलेक्ट्रॉन का लॉस करा दिया, यानी इलेक्ट्रॉन आपने क्या किया? इलेक्ट्रॉन आपने निकाल लिया, तो पाँच प्रोटॉन तो वैसा का वैसा ही रहेगा। कौन कम हो गया? बोलो, इलेक्ट्रॉन कम हो गया। यहाँ पे देखो, बोरोन के ऊपर जीरो चार्ज था, जीरो चार्ज यानी कोई चार्ज नहीं है, तो दिखाते उखाते कुछ है नहीं, चार्ज है ये नहीं है तो क्या दिखाएँगे। तो क्यों जीरो चार्ज है? क्योंकि जितना प्लस है उतना ही क्या है, माइनस है, सब एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देगा, इसीलिए न्यूट्रल है, कोई चार्ज नहीं होता एटम का। लेकिन जैसे ही एक ठो इलेक्ट्रॉन निकाल दिए तो इलेक्ट्रॉन निकलते ही क्या होगा? इलेक्ट्रॉन निकलते एक एक्स्ट्रा पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाता है। इलेक्ट्रॉन जो बैलेंस कर रहा था उसी को निकाल दिए, एक एक्स्ट्रा क्या आ गया, प्रोटॉन आ गया, तो जिसके वजह से ओवरऑल एटम के ऊपर कैसा चार्ज देगा? पॉजिटिव चार्ज देगा। ओवरऑल एटम पे क्या देगा? पॉजिटिव चार्ज। तो पॉजिटिव चार्ज वाला जितना भी स्पेसीज है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं बेटा कटायन। क्या बोलते हैं? कटायन, यानी ऐसा आयन जिसके ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। समझ पा रहे हो? और ये पॉजिटिव चार्ज क्यों हुआ? क्योंकि इलेक्ट्रॉन का क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन का लॉस हो गया। इलेक्ट्रॉन का क्या हो गया है, लॉस हो गया। कोई दिक्कत यहाँ पे? एक और निकाल दो, मेरा क्या जाता है, एक और इलेक्ट्रॉन लॉस कर दो तो क्या दिखाई देगा आपको? पाँच गो पॉजिटिव चार्ज तो पहले ही से था, अब इलेक्ट्रॉन्स कितना हो गए, तीन ही हो गए। तो भाई तीन आ, दो ठो क्या हो रहा है, दो ठो बैलेंस नहीं कर रहा, तो चार्ज इसके ऊपर क्या आ जाएगा, टू प्लस आ जाएगा। ये भी कटायन ही होगा। कितनो चार्ज आएगा, अगर प्लस में है तो क्या होगा, कटायन। और एक चीज और यहां से समझ में आ रहा है, कि जितना इलेक्ट्रॉन निकालेंगे उतना ही प्लस चार्ज क्या हो जाएगा, उतना ही प्लस चार्ज यहाँ पे बढ़ेगा। बहुत लोग क्या करते हैं कि प्लस चार्ज देखते ही उनको लगता है कि इलेक्ट्रॉन उसमें गेन हुआ। प्लस का मतलब समझते हैं मैथ वाला प्लस, ये इलेक्ट्रॉन क्या है, इलेक्ट्रॉन आया है, लेकिन इलेक्ट्रॉन आया वाया नहीं है, इलेक्ट्रॉन क्या हुआ है, इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ है। समझ पा रहे हो बात को? इसको बोलते हैं कटायन। क्या बोलते हैं? कटायन। अब जरा एटम को जरा सा देखते हैं कि एटम के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा, समझिएगा। यहां पे, यहां पे न्यूक्लियस है, पांच प्रोटॉन है, यानी पांच प्लस चार्ज है बोरोन का, और ये इलेक्ट्रॉन है। अंदर में कितना, अंदर में दो इलेक्ट्रॉन है, और बाहर में कितना है बेटा, बाहर में तीन इलेक्ट्रॉन है। बाहर में कितना है, तीन इलेक्ट्रॉन है। तो ये न्यूट्रल है फिलहाल, यानी पांच प्लस चार्ज है और पांच माइनस चार्ज है। जितना इसका न्यूक्लियस का शक्ति रहता उतना ही शक्ति है। लेकिन अब क्या किए, अब हमने न्यूक्लियस से तो आप प्रोटॉन निकाल नहीं पाइएगा, तो क्या निकाल पाइएगा, आपने एक इलेक्ट्रॉन आपने निकाल दिया। क्या निकाल दिया, आपने एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया। तो जैसे ही आपने एक इलेक्ट्रॉन निकाला, पॉजिटिव चार्ज तो भैया जितना है उतना ही रहेगा, नेगेटिव चार्ज कितना हो गया, नेगेटिव चार्ज जो है एक ठो कम हो गया। नेगेटिव चार्ज क्या हो गया, एक ठो कम। प्रॉब्लम तो प्लस चार एक उस वक्त से भजर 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 आ खड़ा करा के इंसल्ट कर देंगे तो मुंह जो है चोखा जैसन हो जाएगा एकदम, कि हमारा मास्टर अपमानित कर दिया है, है कि नहीं? चाहे तो ठेहा बन जाइए कि कोई भी अपमान का बाण ऐसे मार रहे हैं, ऐसे बेशर्म की तरह खड़ा हो गए, ऐसे लग के बाण नीचे, मास्टर हम तो लंगटा आदमी हूं, कपड़ा उतार के कहीं चल दूंगा, है कि नहीं? हमको अपमान से कोई लेना देना नहीं है। आ, अपमान अगर लग रहा है मास्टर के बातों का तो हरकत मत करो ये सब उलुल जुलुल, है कि नहीं? एक से एक दिमाग में आता है मेरे बात जब क्लास लेते हैं तो, है? मैं तो लंगटा आदमी हूं, कपड़ा उतार के चल दूंगा। मोदी जी कहते हैं मैं तो फकीर आदमी हूं, झोला उठा के चल देंगे।
हाँ मत बोलो, अच्छा आदमी है वो, ठीक है ना। गलत बोलोगे पता चला अब चार गो बुलडोजर आ गया घर पे, है कि नहीं? कहेगा कि पूरा इलीगल है, तोड़ो इसको, है कि नहीं? तो ध्यान दीजिएगा क्या होगा, पांच प्रोटॉन और चार इलेक्ट्रॉन, बहुत नाइंसाफी। पांच गो प्रोटॉन हो गया, यानी न्यूक्लियस का शक्ति बढ़ गया, अनुयायी जो लोग था यानी चार गो इलेक्ट्रॉन रह गया। अब न्यूक्लियस का शक्ति बढ़ गया, यानी ऐसा समझ लो कि पांच गो टीचर था, पांच गो स्टूडेंट था, एगो स्टूडेंट कम हो गया, तो पांच गो टीचर आ चारे गो स्टूडेंट। अब कोनो चेच चाच चू चुस कुछ करेगा क्लास में? नहीं करेगा, सब शांत, न्यूक्लियस ताकतवर हो गया। यानी इलेक्ट्रॉन के निकलते ही इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या हो जाएगा, काफी ज्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि न्यूक्लियस का शक्ति बढ़ जाएगा। अब न्यूक्लियस का शक्ति बढ़ जाएगा तो सब जान लोगों को क्या करेगा, अपने तरफ टानेगा, आ जाओ, है कि नहीं? और जैसे ही टानेगा तैसे क्या होगा, ये फाइव प्रोटॉन, समझ पा रहे हो, सब टना के क्या हो जाएगा, सब टना के आगे आ जाएगा एकदम ऐसे। कितना इसमें दो ही है ना, सब आके यानी इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाएगा। ऐसे कंडीशन में क्या होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हो जाएगा, तो साइज के ऊपर क्या असर पड़ेगा, साइज छोटा हो जाएगा। यानी अगर आप देखोगे तो बोरोन का जो साइज होता है, ध्यान दीजिएगा, बोरोन का साइज सबसे बड़ा होगा, बोरोन प्लस का साइज क्या होगा, बड़ा होगा, छोटा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, छोटा। और एक ठो और इलेक्ट्रॉन निकाल दो, क्या होगा, और न्यूक्लियस शक्तिशाली हो जाएगा और सबको पास क्या करेगा, सबको और पास बुला लेगा। यानी जितना प्लस चार्ज आता चला जाएगा उतना ही साइज क्या होगा, उतना ही साइज जो है उसका छोटा होता चला जाएगा। कोई दिक्कत यहां पे? यानी इलेक्ट्रॉन निकालिएगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हो जाएगा। नतीजा ये होगा कि पेरेंट एटम से, ये पेरेंट एटम हो गया, कौन सा, बोरोन, सादा बोरोन जो है पेरेंट एटम बोलेंगे। पेरेंट एटम से कटायन का साइज क्या होगा, छोटा हो जाएगा, समझ पा रहे हो? और इलेक्ट्रॉन निकाल दोगे तो साइज क्या होगा, और भी छोटा हो जाएगा। समझ पा रहे हो बात को, कोई दिक्कत? तो यहां पे हम इस बात को जो है वर्णित करेंगे, ध्यान दोगे क्या करेंगे, वर्णित। When we remove electron, effective nuclear charge क्या होगा, increases. As a result the size of कटायंस क्या होगा बोलो? डिक्रीजेस। कटायन का साइज क्या होगा? डिक्रीज कर जाएगा। कटायन का साइज क्या होगा? डिक्रीज कर जाएगा। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? बात मत कर भाई, कितना पीछे मुड़ रहे हैं, मत करो, पढ़ाई उड़ाई कर लो, कपड़ा लत्ता का दुकान बाद में कर लेना, है कि नहीं? जो काम बोल रहे हो काम तो हो नहीं रहा है, क्लासों में बैठ रहे हैं तो फिर भी जो है मुँहवा जो है बंद हो नहीं रहा है, इतना दूर से आ रहे हो कोई फायदा होगा? बोलो। वो ऑनलाइन क्लासेस क्या कहते हैं, लेक्चर डाल रहे हैं, ट्वेल्थ वाला बच्चा सब माशाल्लाह कोटा तक वीडियो पहुंच रहा है, अप्रिसिएशन मिल रहा है, अच्छा लग रहा है, मैसेज कर रहा है, कॉल कर रहा है लोग, अच्छा लग रहा है हमको। आप यहीं पे बैठ करके है कि नहीं गाय गोबर का बात करिएगा तो इससे बड़ा मूर्ख कौन होंगे? आप ही होंगे ना। वहां से कह रहा कि ऐसा अगर कोई टीचर पढ़ाता तो क्लास, क्लास बिल्कुल क्या रहता है, शांत रहता है। लेकिन आपका तो इच्छा है ये नहीं है पढ़ने का, और ये लास्ट वार्निंग है। अब अगली बार से जो है इज्जत का जो है फालूदा बना करके झंडा लहरा देंगे, सलूट देते फिरिएगा, ठीक है, ध्यान दोगे। क्लास बाबू मेरा डिस्टर्ब करिएगा, हम आपको डिस्टर्ब कर देंगे बहुत बुरी तरीके से। फिर कहीं आते, फिर क्लास जब खत्म होगा ना तो आएगा सर, लड़की सबके सामने मेरा इंसल्ट हो गया, चट्टा कहीं का। इसका बड़ा इज्जत का ये रहता है एकदम, है कि नहीं? अब टेंशन मत लो, दो चार आदमी को टारगेट कर लिए, एक क्या ली जो है क्लस्टर बम गिरा देंगे, रोते रहिएगा फिर। कोई दिक्कत यहां पे? बोलो, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत यहां पे समझने में? ठीक है। अब हम लोग चलेंगे किसके पास? अब हम लोग चलेंगे अनायन के साइज के पास। कहां पे चलेंगे? अनायन के साइज पे चलते हैं। ध्यान दीजिएगा, अनायन, ध्यान दोगे, अनायंस, कटायंस हो गया तो देखो फिर बोरोन ही को पकड़ते हैं। बोरोन बाबा, बोरोन कितना प्रोटॉन होता है बाबू? पांच। और इलेक्ट्रॉन्स भी कितना होते हैं? पांच। तो सारा इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को कैंसिल आउट करके एटम क्या होता है? इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, क्योंकि जितना प्लस है उतना माइनस है, जितना प्रोटॉन है उतना इलेक्ट्रॉन है। हम क्या किए कि गिफ्ट दे दिए। क्या दे दिए? गिफ्ट दे दिए, इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिए, है कि नहीं?
कितना हो गया? ये तो पाँच प्रोटॉन। इलेक्ट्रॉन्स का संख्या कितना है? तीन, चार, पाँच और एक, छह इलेक्ट्रॉन हो गया है। कितना इलेक्ट्रॉन है बाबू? छह है। ये बोरोन है, तो देखो ये एक दूसरे को क्या कर देगा? कैंसिल करेगा। लेकिन एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया, वो किसी से कैंसिल हो पा रहा है क्या? नहीं हो पा रहा, तो वो दिखेगा उसके ऊपर। दिखेगा किस साइन में दिखेगा? माइनस के फॉर्म में दिखेगा। तो किसी भी स्पेसीज के ऊपर जब माइनस चार्ज आता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? अनायंस बोलेंगे। क्या बोलेंगे? अनायंस। एक और इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो, क्या हो जाएगा? बोलो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक और आ गया ना, सात। तो भाई पाँच इलेक्ट्रॉन, पाँच को दो ठो, फिर भी क्या होगा? दो फिर भी कैंसिल नहीं हो पाएगा, वो दिखेगा। तो कितनों चार्ज आ जाए नेगेटिव, वो क्या कहलाएगा? अनायन ही कहलाएगा। क्या कहलाएगा? अनायन। यानी एक ऐसा स्पेसीज जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आए उसको क्या बोलेंगे? अनायंस बोलेंगे। कोई दिक्कत? अब जरा सा अनायन के साइज के ऊपर डिस्कशन करते हैं, ठीक है? तो ध्यान दोगे, बोरोन क्या है? बोरोन। तो बोरोन में पाँच पॉजिटिव और इलेक्ट्रॉन है कितना? अंदर दो और बाहर में एक, दो और ये तीन। अब कटायन के तरफ चलते हैं, पाँच प्रोटॉन है, समझ पा रहे हो? अंदर कितना इलेक्ट्रॉन? दो, और बाहर में कितना हो जाएगा? एक, दो, तीन और चार हो जाएगा क्या? पाँच इलेक्ट्रॉन टोटल होता है, अंदर दो बाहर तीन। एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया है, कहाँ जाएगा? बाहर में में आएगा, समझ पा रहे हो? अब इसका लॉजिक ये समझिए कि साइज के ऊपर क्या असर पड़ेगा। मान लीजिए आप तीन आदमी हैं, कितने आदमी हो? तीन आदमी हो, और तीन आदमी इस तरीके से सर्कल बनाया है। क्या बनाया है? तीन आदमी का सर्कल, जैसे टीम इंडिया का हर्डल सर बनाता है सब ना, तीन आदमी ऐसे कंधा पे हाथ रख करके क्या बनाया है? सर्कल बनाया है। चौथा आदमी आया, कहा कि भैया हमको भी क्या कर लो, अपने टीम में शामिल कर लो। तब जब, जब ये आएगा जुड़ने के लिए तो बताओ क्या होगा?
बोलो, सर्कल बड़ा हो जाएगा। सर्कल क्या होगा? सर्कल बड़ा हो जाएगा। समझ पा रहे हो? यानी चार आदमी आएगा तो सर्कल क्या होगा? सर्कल बड़ा हो जाएगा। तो बाहर से जब आप इलेक्ट्रॉन लाते हो तो उसको फिट करते हो, फिट करिएगा तो ऑटोमेटिक क्या होगा? बोलो, और नेगेटिव चार्ज भी है, जैसे ये नेगेटिव चार्ज है, जैसे इसमें डालिएगा तो नेगेटिव नेगेटिव को क्या करेगा? रिपेल करेगा, और रिपेल करके क्या कर देगा? साइज इंक्रीज हो जाएगा, यानी एटॉमिक साइज क्या होगा? इंक्रीज होगा। इसका मतलब ये है, ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब कि बोरोन का साइज जो है वो छोटा है, किससे? बोरोन के अनायन से। यानी नेगेटिव चार्ज जितना आता चला जाएगा उतना ही वो सर्कल क्या होगा? उतना ही बड़ा होता चला जाएगा वो सर्कल। और अनायन का साइज क्या होगा? अनायन का साइज जो है इंक्रीज हो जाएगा। अनायन का साइज क्या होगा? इंक्रीज हो जाता है। पेरेंट एटम से अनायन का साइज बड़ा होता है, जितना नेगेटिव होगा उतना ही साइज क्या होगा? बड़ा होता चला जाएगा। और कटायन में ठीक उल्टा होता है, बोलो, जितना प्लस होगा उतना ही क्या होगा? वो छोटा होता चला जाएगा। कोई दिक्कत यहाँ पे, कोई प्रॉब्लम इसको समझने में बोलिएगा। तो ये है आपका रीजन कटायन और अनायन का। एक और कारण भी है, ठीक है, उस कारण को हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले आप क्या कर लीजिए, पहले इत्मीनान से छापिए, टाइम ही टाइम है आपके पास। हाँ, यहां से लिखना है ना, चलो लिखो, से छापिए, समय ही समय।